सेल्फ-शिप ऑर्डर्स को प्रोसेस करने पर इस वीडियो में आपका स्वागत है। अपने सेलर सेंट्रल अकाउंट में लॉगिन करें। ऑर्डर टैब में जाकर ऑर्डर मैनेज करें पर क्लिक करें। इस पेज पर आप शिप न किए गए पेंडिंग ऑर्डर्स देख सकते हैं। सेल्फ-शिप ऑर्डर में शिपमेंट की पुष्टि करें बटन होता है, जबकि ईजी शिप ऑर्डर में यह बटन पिकअप शेड्यूल करें के रूप में दिखाई देता है। सेल्फ-शिप ऑर्डर में आपको अपने प्रोडक्ट्स को खुद पैक करना पड़ता है। या तो आप पैकेजिंग मटेरियल खुद खरीद सकते हैं या फिर आप अमेज़न ब्रांडेड पैकेजिंग मटेरियल को Amazon.in website से खरीद सकते हैं। अपने प्रोडक्ट को सफलतापूर्वक पैक करने के बाद शिपिंग लेबल को पैकेज पर चिपकाएं। अपने कैरियर पार्टनर से बात कर फ्रॉम और टू पते वाली शिपिंग लेबल की व्यवस्था करें। टैक्स इनवॉइस को पैकेज के अंदर रखें। आप यह इनवॉइस टैक्स इनवॉइस प्रिंट करें बटन से डाउनलोड कर सकते हैं। कृपया ध्यान दें कि पैकिंग स्लिप की आवश्यकता नहीं है, इसलिए इसे प्रिंट न करें और ऑर्डर के साथ न भेजें। अपने प्रोडक्ट को ग्राहक के पते पर भेजने के लिए आप अमेज़न के द्वारा संगठित किसी भी थर्ड पार्टी कोरियर पार्टनर्स का उपयोग कर सकते हैं। शिपमेंट करने के बाद शिपमेंट की पुष्टि करें बटन पर क्लिक करें। शिप करने की तारीख, कैरियर और मान्य ट्रैकिंग आईडी भरें। ऑर्डर की प्रोसेसिंग पूरी करने के लिए शिपमेंट की पुष्टि करें पर क्लिक करें। इससे खरीदारों और अमेज़न सिस्टम्स को ऑर्डर ट्रैक करने में मदद होती है। Local shops on Amazon sellers buy shipping option भी देख सकते हैं। इसका उपयोग सीधे आपके द्वारा डिलीवर किए गए ऑर्डर्स या अमेज़न के द्वारा न संगठित थर्ड पार्टी कोरियर पार्टनर्स के द्वारा डिलीवर किए गए ऑर्डर्स को प्रोसेस करने के लिए किया जा सकता है। यह करने के लिए बाई शिपिंग पर क्लिक करें। पैकेज का डायमेंशन और वज़न भरें। ऑर्डर को प्रोसेस करने के लिए बाय शिपिंग बटन पर क्लिक करें। शिपिंग लेबल ऑटोमेटिक रूप से बनता है और आप इसके बारकोड की स्कैनिंग अमेज़न डिलीवरी ऐप का उपयोग करके कर सकते हैं। लेबल को फिर से देखने के लिए आप ऑर्डर डिटेल्स पेज पर लेबल फिर से प्रिंट करें बटन पर क्लिक कर सकते हैं। आप लोकल शॉप्स ऑर्डर्स के लिए उचित स्टेटस जैसे पिकअप, डिलीवरी, रिजेक्ट्स और अनडिलीवरेबल स्कैन्स को अपडेट कर सकते हैं। ऑर्डर के शिप होने के बाद अमेज़न यह सब कार्य करेगा। ऑर्डर के लिए आपके सेलर अकाउंट में पेमेंट क्रेडिट करेगा, खरीदार को शिपिंग की पुष्टि भेजेगा और ट्रैकिंग डिटेल के साथ उन्हें अपडेट करेगा। इसी के साथ हमारा यह वीडियो यहीं समाप्त होता है। हम आपकी सफलता की कामना करते हैं। धन्यवाद।